इस साल मानसून सीजन के दौरान देश भर में भले ही सामान्य से ज़्यादा बरसात का अनुमान हो, लेकिन अब तक बीते सीजन के दौरान बरसात की हल्की कमी देखी जा रही है। मौसम विभाग के आंकड़े बताते हैं कि अब तक बीते मानसून सीजन यानी कि पहली जून से 12 जून के दौरान देश भर में औसत के मुकाबले 4 फीसद कम बरसात हुई। इस दौरान देश भर में औसतन तिरालीस दशमलव एक मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। हालांकि मौसम विभाग का मानना है कि मानसून को आगे बढ़ने को लेकर के परिस्थितियां अभी अनुकूल दिखाई दे रही हैं। आ, सर, ये डेफिसिट की वजह क्या मान रहे हैं और इसका क्या इम्पैक्ट देख रहे हैं आने वाले टाइम में?
मानसून के जो ताज़े आंकड़े आए हैं उनको देखकर थोड़ा संतोष भी है, लेकिन एक चिंता भी है। अगर आप मानसून के मौजूदा कवरेज को देखें, क्योंकि मानसून का ऑनसेट हो चुका है, तो केरल आ, के आ, अगर आप इस मैप को अपने सामने देखें तो जो नीली रेखाएं हैं इस आधार पर मध्य महाराष्ट्र तक, महाराष्ट्र के ऊपर तक के हिस्से को मानसून कवर कर चुका है और पूर्वी भारत के हिस्से को भी मानसून पर मानसून की बारिश शुरू हो गई है। लेकिन एक जो चिंता भी दिख रही है वो चार परसेंट के आसपास मानसून के डेफिसिट की दिख रही है, जो केरल के और मध्य मध्य भारत के कुछ हिस्सों में दिख रही है। ये हालांकि आने वाले समय में मानसून से रिकवरी दिखाई दे सकती है, लेकिन यहाँ मानसून का डेफिसिट और कमज़ोर पड़ना खास तौर पर ज़्यादा चिंता पैदा करेगा पूर्वी भारत के लिए, जो पूर्वी भारत का हिस्सा है, जहाँ आपको ये वाइट स्पेस, सफ़ेद हिस्सा दिखाई दे रहा है। आपको याद होगा कि पिछले साल भी इस हिस्से में बारिश कम हुई थी, यहीं पर आ, आ, पर सबसे ज़्यादा धान के के पैदावार पर आ, आ, मानसून की कमज़ोरी का असर पड़ता है। और भारत का मानसून वैसे भी डेफिशिएंट रेनफॉल, ऊपर से सामान्य पर भीतर से बिखरा हुआ, ये इसकी पहचान रही है। तो अब मानसून का ऑनसेट तेज है, जहाँ जहाँ अगर आप राज्यवार देखें तो मानसून की बारिश सामान्य से ज़्यादा है, लेकिन क्या देश के पूरे हिस्से में सामान्य मानसून रहेगा, ये अभी देखना बाकी है। पर तात्कालिक तौर पे जो आंकड़े मिल रहे हैं उसमें मानसून की शुरुआत अच्छी है, पर करीब चार फीसदी की कमी दिख रही है। और इसकी एक बड़ी वजह यह भी हो सकती है कि उत्तर भारत के कई हिस्सों में प्री मानसून रेन नहीं हुई है, वैसी रेन जैसी होनी चाहिए थी, और इसलिए आपको उत्तर भारत के और पूर्वी भारत के, के हिस्सों में अभी भी तापमान चालीस डिग्री से ऊपर दिखाई दे रहा है।
हम्म, बना हुआ।
तो प्री मानसून रेन के कारण तापमान में कमी आती है, और अगर प्री मानसून रेन नहीं होती है तो इस हिस्से में मानसून का असर कैसा रहेगा, क्या कमज़ोर होगा, इस पर हमारी निगाह बनी रहेगी।
चलिए, इस पर हमारी निगाह लगातार बनी रहेगी, क्योंकि इससे, इस मानसून से ही निर्धारित होगा कि अर्थव्यवस्था के आंकड़े किस तरीके से सामने निकल के आएंगे। तेल तिलहन उद्योग के संगठन सॉल्वेंट एक्सट्रैक्टर एसोसिएशन यानी कि एसईए ने देश में सरसों के उत्पादन अनुमान में पाँच लाख टन से ज़्यादा की कटौती की है। एसईए ने ताज़ा अनुमान में एक सौ पंद्रह दशमलव आठ लाख टन सरसों उत्पादन का अनुमान लगाया है। इससे पहले मार्च में एक सौ बीस दशमलव नौ लाख टन उत्पादन का अनुमान था। एसईए का कहना है कि अल नीनो की वजह से बरसात कम रही है, जिसकी वजह से सरसों के उत्पादन पर असर पड़ता हुआ दिखाई दिया है। आ, सर, क्या कुछ असर रहेगा अगर सरसों का उत्पादन घटता है तो?
ये चिंताजनक खबर है। रबी की फसल के बाद सरसों के उत्पादन को लेकर जो, जो ताजे अनुमान आए हैं, खासतौर से इंडस्ट्री की तरफ जो कि कच्चा माल खरीदता है और उससे ऑयल बनाता है, वो चौंकाने वाले भी हैं और थोड़ा सरकार को चिंता में डालने वाले भी हैं। राजस्थान में रेप और मस्टर्ड सीड के उत्पादन में, में गिरावट का अनुमान है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश और हरियाणा में भी इन तिलहनी फसलों के की पैदावार में कमी आने वाली है। इसका असर हमें तत्काल बाजार में खाद्य तेल की कीमतों पर दिखाई देने लगेगा। अगर आप ध्यान दें तो पिछले सप्ताह हमने आपको बताया था कि खाद्य तेल की कीमतों में बढ़ोतरी शुरू हो गई है। पिछले पाँच छः महीने के दौरान हमने तिलहन की कीमतें और खाद्य तेल की कीमतों पर थोड़ा थोड़ा सा असर देखा था और उसमें उतनी तेज बढ़ोतरी नहीं थी, लेकिन मस्टर्ड के सरसों के उत्पादन में कमी के बाद अब एक सेंटीमेंट बनने लगा है खाद्य तेल की महंगाई का, और ये सरकार पर नए सिरे से खाद्य तेल के आयात का दबाव भी बनाएगा। दूसरी तरफ खाद्य तेल के बाजार में मांग और आपूर्ति की स्थिति पिछले दो महीने में थोड़ी बिगड़ी है, क्योंकि जो दक्षिण अमेरिका से आने वाला सोयाबीन है उसकी आपूर्ति में भी कमी आई है। तो अब यहाँ से आगे बढ़ते हुए अगले दो तीन महीनों में तिलहन की महंगाई भी खाद्य महंगाई के पूरे पूरे हिस्से में बड़ा रोल प्ले कर सकती है, बड़ी भूमिका निभा सकती है।